अध्यक्ष महोदय,
चलिए,
आपने मुझे देश के सबसे ज्वलंत मुद्दे पर जो आज विधानसभा चर्चा कर रही है इसमें बोलने का मौका दिया। मैं अपनी बात को शुरू करूं। मैं एक ही बात कहना चाहता हूं, आजकल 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 तेरे और अडानी के चर्चे हर जुबान पर, सबको मालूम है और सबको खबर हो गई।
ऋतुराज जी,
आजकल तेरे और अडानी के चर्चे हर जुबान पे, सबको मालूम है और सबको खबर। कैसे बोलेंगे यार ऐसे? हमारा नाम सुन के हल्ला करने लग जाते हैं। बताओ, हमारा अभी तक चुपचाप बैठे थे, हमारा नाम सुनकर हल्ला मचाने लग जाते हैं।
मोहन जी, ये हाउस का डिसीजन है, हाउस का डिसीजन है, आप हाउस के डिसीजन को चैलेंज नहीं कर सकते।
बताओ,
और कल चर्चा हुई, पचपन रखा, सारे सदन ने मांग की, मैंने रूलिंग दिया कि कल चर्चा करवाऊंगा।
अच्छा लाइन अच्छा था।
मैंने भाषा देख ली, मैंने पूरी भाषा देखी है। भाई देखिए, मैं आपसे प्रार्थना कर रहा हूं, चलिए गलत दे दी, आप चर्चा में भाग लीजिए, उसमें गलत सिद्ध करिएगा, आप चर्चा में भाग लीजिए, नहीं लेना चाहते आपकी इच्छा, नहीं तो मुझे चलिए नहीं है तो आप अपनी चर्चा में बोले, कौन से नियम में पावर नहीं है।
मुर्दाबाद, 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 मुर्दाबाद। चोर है, चोर है,
चलिए अब हो गया।
जिंदाबाद।
बिधूड़ी जी, बिधूड़ी जी, आप समझदार लीडर हैं। ये भाई देखिए, मैं अब चेतावनी दे रहा हूं, चर्चा तो मैं करवाऊंगा, चर्चा तो मैं करवाऊंगा।
मेरा टाइम किल कर रहे हैं
सदन ने सदन ने पारित किया है, चर्चा मैं करवाऊंगा।
अभी तक चुपचाप बैठे थे।
अब नहीं होती है तो आप आप चर्चा में भाग लेके विरोध करिए उसका, ये विरोध का तरीका नहीं है। नहीं, मैं इसको नथिंग लाइक that, आप कर सकते हैं तो अदरवाइज अदरवाइज मुझे एक्शन लेना पड़ेगा, अदरवाइज मुझे एक्शन लेना पड़ेगा।
अध्यक्ष महोदय,
आप अपने चर्चा में भाग लीजिए।
अध्यक्ष महोदय,
चलिए, मैं मैं आदेश देता हूं, मैंने पढ़ लिया, मैं आदेश देता हूं विदुड़ी जी सदन के बाहर जाएं, विदुड़ी जी सदन के बाहर जाएं।
अध्यक्ष महोदय, मेरी भी बात सुनिए अध्यक्ष महोदय।
श्रीमान विदुड़ी जी कृपया सदन के बाहर जाएं। विदुड़ी जी
अब मैं शुरू, अभी तक अभी तक चुपचाप बैठे थे, हमारा नाम सुनते ही भाग गए।
दुखी हो रहे हैं।
तो आजकल तेरे और अडानी के चर्चे हर जुबान पर, सबको मालूम है और सबको खबर हो गई।
चलिए चलिए।
अध्यक्ष महोदय, हमारे मुख्यमंत्री, इस देश के नेता आदरणीय Arvind kejriwal जी एक बात कहते हैं, सत्ता, शासन, देश, व्यवस्था चलाने के लिए एक व्यक्ति का पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है। अभी एक कल फिल्म देख रहा था, उसमें एक डायलॉग है, एजुकेशन पे ही बनी फिल्म है, उसमें कहते हैं कि पैसे कमाने के तो सौ तरीके हो सकते हैं, पर समाज में इज्जत उसी को मिलती है जो पढ़ा लिखा होता है। तो पढ़ना लिखना बहुत जरूरी है। इसका मैं आपको रेपरकशंस बताता हूं कि अनपढ़ आदमी जब सत्ता चलाता है तो उसका नतीजा क्या होता है। आजादी मिली हमें उन्नीस सौ सैंतालीस में और दो हज़ार चौदह तक भारत सरकार का लोन था पचपन लाख करोड़। ठीक है, आजादी के सामने में देश, आजादी के समय में देश की व्यवस्था हालत ऐसी रही होगी कि भाई हमें लोन्स की जरूरत पड़ी, और लोन लेने में कोई बुराई भी नहीं है अगर बात प्रगति और तरक्की की हो, डेवलपमेंट की हो। दो हज़ार चौदह तक देश में देश का जो कर्जा था वो पचपन लाख करोड़ था अध्यक्ष महोदय, और दो हज़ार चौदह से लेकर के दो हज़ार तेईस तक अभी पचासी लाख करोड़ रुपया कर्जा लिया गया मात्र आठ नौ सालों के अंदर। और देश का जो कर्जा है वो डेढ़ लाख करोड़ से भी ज्यादा हो गया है। देश का कर्जा है मतलब हम सब लोग जो यहां बैठे हैं सबके ऊपर वो कर्जा है। ये इस बात का दिखाता है, आमतौर पे क्या होता है कि जब प्राइवेटाइजेशन की बात आती है तो ये यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है, कोई भी सरकारें देश भर में जितने भी लोकतंत्र हैं सभी सरकारों की बात कर रहा हूं, वो प्रेफर करते हैं एक ऐसी कंपनी को प्राइवेटाइज करने के लिए जो घाटे में हो।
ताकि उसका जो बोझ है वो टैक्स पेयर पे ना पड़े, सरकार पे ना पड़े, उसके लिए सरकार का पैसा लॉस ना हो। पहला प्रधानमंत्री है दुनिया का जो ओ एन जी सी देश का second highest profit making body, चालीस हजार करोड़ रुपए के प्रॉफिट में, उसको कोई प्राइवेट करने का सोच सकता है क्या? एक ही व्यक्ति सोच सकता है, वजीर आजम हमारे भारत के प्रधानमंत्री। और जिन एयरपोर्ट्स की बात संजीव झा जी कर रहे थे वो भी प्रॉफिट में था। अब सवाल यह है कि ये नेक्सस शुरू कहां से होता है? मोदी अडानी भाई भाई, देश बेचकर खाई मलाई। ये शुरू होता है गुजरात से। एक चूरन अडानी, मतलब चूरन बेचने वाला व्यापारी, बहुत छोटा व्यापारी जो कुछ पी वी सी के प्लास्टिक बनाता था और ये सब करता था, उसका नेक्सस शुरू होता है गुजरात से। और गुजरात में किस तरीके से फॉरेस्ट लैंड का गलत स्टेटस बता बता करके एक रुपया पर हेक्टेयर के हिसाब से साढ़े पंद्रह हजार हेक्टेयर जमीन दे दिया गया उस मुद्रा पोर्ट के लिए, जहां पर बाद में बीस हजार करोड़ का ड्रग्स पाया जाता है, अडानी का ड्रग्स मिलता है, जिसको कोई अखबार छापने से और मीडिया छापने से मना कर देता है, जिसको सारे देश ने देखा है। बीस हजार करोड़ का ड्रग्स। ये भाई साहब, वहां से आप एक चीज सोचिए, हिंडनबर्ग है क्या? हिंडनबर्ग को समझने के लिए भी पढ़ा लिखा होना जरूरी है, अनपढ़ आदमी नहीं समझ सकता है। आज इस देश के अंदर में इतनी सारी जांच एजेंसीज हैं, ई डी है, सी बी आई है, और भी पता नहीं कितनी एजेंसीज है, बहुत सारी रेगुलेटरी बॉडीज है, सेबी वगैरह जो भी बता रहे थे। पर क्या किसी ने इस बारे में नहीं सोचा कि जब भारत की एक कंपनी दुनिया के टॉप सेकंड लिस्ट में जब लिस्ट होती है कि भाई दुनिया की दूसरी सबसे अमीर कंपनी हो गई है, तो हम लोग का भी सीना बहुत चौड़ा हुआ था कि एक इंडियन कंपनी इतनी तरक्की कर रही है तो बहुत बहुत अच्छी बात है, बहुत रोजगार दे रही होगी, बहुत टैक्स दे रही होगी, देश का नाम रोशन हो रहा है। और साढ़े बारह लाख करोड़ का उसका जो पूरा का पूरा वो आकलन किया गया, साढ़े बारह लाख करोड़ की जिसकी पूरी की पूरी नेटवर्थ हो, दूसरी सबसे बड़ी कंपनी हो, और वो कंपनी का आठ लाख करोड़ रुपया मार्केट में डूब जाता है एक रिपोर्ट पर, हिंडनबर्ग के रिपोर्ट पे। वो आठ लाख करोड़ किसका है अध्यक्ष महोदय? वो आठ लाख करोड़ हड्डी गला करके वो मजदूर जो पसीना बहा करके मजदूरी कमाता है, वो इन कंपनियों में इसलिए निवेश करता है ताकि बेटी की शादी में वो पैसा काम आ सके। विश्वास पे करता है। वो विश्वास कहां से पैदा होती है अध्यक्ष महोदय? जब भारत का प्रधानमंत्री एक व्यापारी, एक मतलब बिजनेसमैन के जहाज में घूमता है तो उसको लगता है कि ये बिजनेसमैन बहुत बड़ा है, प्रधानमंत्री जी घूमते हैं, इसकी कंपनी तो बहुत तरक्की कर रही है, इसमें अगर निवेश करेंगे तो शायद हमारी जो लागत है उसका उसका जो हमको रिटर्न मिलेगा वो बहुत तेजी से मिलेगा, और मिल भी रहा था। पर आप सोचिए कि विश्वासघात करने का काम किसने किया है?
एक प्राइवेट, एक बिजनेसमैन अडानी को का ब्रांड एम्बेसडर दुनिया भर में कौन घूम रहा था? हमारे देश का प्रधानमंत्री, क्योंकि उसके जहाज में घूम रहे थे, उस पर बड़ा बड़ा अडानी लिखा था, उनके साथ घूमता था, जिससे क्या हुआ, उसकी ब्रांड वैल्यू बढ़ी, उसके शेयर्स बढ़े। शेयर मार्केट के अंदर में एक जरा सा जो इशारा होता है वो भी हजारों करोड़ का खेल कर देता है। और ये तो पूरा ब्रांड एम्बेसडर बनकर घूम रहे थे हमारे प्रधानमंत्री। आज कहते हैं हमारा कोई लेना देना नहीं है। लेना देना तो इनका गुजरात से ही है कि जो किस तरीके से फॉरेस्ट लैंड को जो है उन्होंने देने का काम किया एक रुपए के हिसाब से, और इतना ही नहीं किया, O N G C profit making agency उसको देने का काम किया, छह एयरपोर्ट जो कि प्रॉफिट में था उसको देने का काम किया, और जो मुंबई एयरपोर्ट के साथ हुआ जी वी के के साथ में ई डी का इस्तेमाल करते हैं, रेड करते हैं, एक महीने के बाद में उसका चौहत्तर परसेंट शेयर जो है सो अडानी ले लेता है। तो एक्सटॉर्शन बोलते हैं उसको, गन पॉइंट पे किसी को लूटना, और उसके बाद उसी जी वी के को कहते हैं कि नहीं कोई दबाव नहीं था, मतलब वो बोलेगा कि दबाव था, है कि नहीं, दबाव में हम दिए हैं एयरपोर्ट। तो अध्यक्ष महोदय, हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे तो प्राइवेट स्कूल जो होते हैं छोटे छोटे शहरों में, उनके शिक्षकों की तनख्वाह बहुत कम होती है, चार हजार पाँच हजार रुपया उस समय में सैलरी होती थी जब हम लोग पढ़ते थे। तो वो क्या करते थे, क्लास के ही पांच सात जो कमजोर बच्चा होता था उसको बोलते थे तुम एक काम करो, तुम पढ़ने में बहुत कमजोर हो, तुम शाम को ट्यूशन में आना, तुमको तुम्हारे ऊपर में थोड़ा विशेष ध्यान देंगे, तब तुम्हारी जो है सो नंबर ठीक ठाक हो जाएगा। तो ठीक है, बहुत सारे जो कमजोर बच्चे फेल वेल हो जाते थे वो जाते थे और शाम को ट्यूशन लेते थे। और शाम को जब ट्यूशन लेते थे तो क्या होता था कि मास्टर जी उसको वही सब सवाल रटा देते थे जो परीक्षा में आना होता था, क्योंकि बदले में उनको ट्यूशन फीस मिलती थी और बच्चे को यह फायदा होता था कि वो पास हो जाता था। तो यह हुआ कि भाई छठी क्लास में ऐसा हुआ, सातवीं में ऐसा हुआ, आठवीं में ऐसा हुआ, नौवीं में ऐसा हुआ, फिर आया बोर्ड एग्जाम दसवीं। अभी तक तो मास्टर जी क्वेश्चन सेट करते थे और ट्यूशन वाला बच्चा को वही सवाल पढ़ा देते थे जो सवाल आना होता था। पर बोर्ड एग्जाम में क्या करोगे, जैसे ही बोर्ड एग्जाम हुआ वो लड़का सब जितना सब नब्बे परसेंट नंबर लाने वाला था वो सब फेल हो गया, फेल हो गया, या मान लीजिए उसका नंबर चालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, पचास परसेंट रह गया, यानी वो चीज का भंडाफोड़ हो गया। इसी तरीके से जितना शेल कंपनी के माध्यम से इन्होंने ये गुब्बारा फुलाने का काम किया, और ये सबसे बड़ा अगर फेलियर है तो भारत की सरकार पर है, उसके मुखिया प्रधानमंत्री का है। इतना बड़ा गुब्बारा फूलता रहा, इन्वेस्टर के साथ चीटिंग करती रही है कंपनी, और आपने उसके साथ नेक्सस करके वो गुब्बारा फूलने दिया, और आज आठ लाख करोड़ रुपया डूब गया, लाखों इन्वेस्टर्स का पैसा डूब गया, गरीब लोगों का पैसा डूब गया, उन उन मजदूरों का पैसा डूब गया जो इस उम्मीद में इन कंपनियों में निवेश कर रहे थे कि हमको बेटी की शादी में इसके लिए जो है सो पैसा मिलेगा।
Rituraj ji conclude करिए प्लीज,
ये जो विश्वासघात करने का काम किया है प्रधानमंत्री जी ने अपने दोस्त के साथ मिलकर के, इसके रेपरकशंस क्या है, इसका परिणाम क्या हो रहा है?
कंक्लूड करिए।
आज इंटरनेशनल मार्केट के अंदर में भारत की विश्वसनीयता कम हो रही है।
जिसका नतीजा यह है कि हमसे ज्यादा, एक रिपोर्ट छपी है कि हमसे ज्यादा निवेशक अब बांग्लादेश, श्रीलंका और भूटान जैसे देशों में जा रहे हैं, इसका पाकिस्तान जा रहे हैं। आप सोचिए कि पूरे देश का नाम खराब करने का काम किया है, उसकी विश्वसनीयता को कम करने का काम किया है। इसीलिए कहते हैं मोदी अडानी भाई भाई और देश बेचकर खाई मलाई। आप सोचिए, आज पार्लियामेंट के अंदर में हमारे सांसद किस चीज की मांग कर रहे हैं?
Rituraj जी अब कंक्लूड करिए, कंक्लूड करिए प्लीज।
जे पी सी की मांग कर रहे हैं। आप सोचिए, अगर ये दूध में, अगर मान लीजिए मिलावटी दूध नहीं है, अगर मान लीजिए इसमें इसमें जो है सो कुछ लफड़ा नहीं है, तो ये क्यों नहीं जांच करा रहे हैं? हमारी ई डी क्या कर रही है, सी बी आई का क्या कर रही है, सेबी क्या कर रही है? आप इसकी जांच नहीं होने देंगे। आपके खिलाफ कोई बोलेगा, इस चीज का कोई पर्दाफाश करेगा तो उसको आप पाकिस्तान भेज देंगे। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट ने केवल और केवल अडानी का भंडाफोड़ नहीं किया है, दुनिया भर में ऐसी जितनी भी कंपनीज हैं जो झोल झाल करती हैं, जो शेल कंपनी के शेडो करके अपना जो गुब्बारा फुलाती हैं, इन्वेस्टर्स को ठगने का काम करती है, उन सब का पर्दाफाश करने का काम हिंडनबर्ग ने किया है। अगर हिंडनबर्ग गलत है, हिंडनबर्ग तो कह रहा है कि हमको गलत साबित कर दो, कोर्ट में आओ, क्यों नहीं जाते हो कोर्ट में? या तो आप सही हो या हिंडनबर्ग सही है। लेकिन क्योंकि दाल में काला है इसलिए नहीं होने दे रहे हैं। आज इस सदन के माध्यम से मैं ज्यादा नहीं बोलते, मुझे पता है आपकी मजबूरी क्या है, सोलह स्पीकर को बोलना है, पर मैं मोटा मोटा बात यही कहना चाहता हूं, इसका जो असर हुआ है इंटरनेशनल मार्केट में, जो हमारी विश्वसनीयता कम हुई है, इससे देश का मान घटा है। और ये देश का मान इसलिए घटा है क्योंकि भारत का प्रधानमंत्री कम पढ़ा लिखा है, उसकी दोस्ती है अडानी के साथ में, और उसके साथ में पूरे देश का नुकसान किया है, जिससे कि जब इन्वेस्टर्स कम आएंगे देश के अंदर में तो रोजगार का संकट पैदा होगा, अर्थव्यवस्था का संकट पैदा होगा और बहुत सारी चीजों का संकट पैदा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद अध्यक्ष महोदय।